धोखा देती है अक्सर मासूम चेहरे की चमक, हर कांच का टुकड़ा हीरा नहीं होता। नमस्कार, मैं सौरभ गोस्वामी बुंदेलखंड के झांसी की एक सच्ची प्रेम कहानी का, यहाँ प्रेम में किस प्रकार से धोखा मिलता है उस कहानी को लेकर हम आप लोगों के बीच में आए हैं। एक कहानी है एक मिश्रा जी की, जो मिश्रा जी आज के समय में साठ वर्ष के हो चुके हैं। उनकी पत्नी इसलिए उन्हें धोखा दे के चली जाती है किसी गैर मर्द के साथ कि वो पैसे से कमजोर थे। उनकी पत्नी आज से लगभग बाईस साल पहले उनके साथ रिया रहा करती थी, लेकिन अब वो उनके साथ नहीं रहती हैं। कारण ये था कि मिश्रा जी ड्राइवरी करते थे और ड्राइवरी के कारण उनके पास उतना ज़्यादा पैसा नहीं आता था और पत्नी किसी दूसरे के प्रेम में पागल हो चुकी थी। दो बच्चों को लेकर मिश्रा जी की पत्नी उन्हें धोखा देके चली जाती हैं और सालों दर साल बीत जाते हैं, लेकिन मिश्रा जो है वो भगवान का साथ नहीं छोड़ते हैं, वो पूजा पाठ में करते रहते हैं और पुजारी बन जाते हैं। साठ साल की उम्र होते होते मिश्रा जी के जीवन में एक चमत्कार कह लीजिए या समय का फेर कह लीजिए, कुछ ऐसा होता है जो बहुत ही दिलचस्प होता है। बीड़ा का आपने नाम सुना होगा, झांसी में समय बीड़ा जमीन एक्वायर कर रही है इंडस्ट्री एरिया के लिए, और ऐसे में मिश्रा जी के पास जो डेढ़ एकड़ जमीन थी, उस डेढ़ एकड़ जमीन का मिश्रा जी को मुआवजा मिलता है और मुआवजा होता है अट्ठाईस लाख रुपए। जैसे ये खबर उनकी पत्नी को मिलती है, जो आज से लगभग बाईस साल पहले उन्हें छोड़ के चली गई थी, धोखा दे के चली गई थी, जब उन्हें मिलती है तो वो वापस मिश्रा जी के पास पहुंच जाती हैं और वो कहती हैं कि आप हमारे साथ में रहिए। चूंकि मिश्रा जी धोखा खाए हुए थे, दिल के जले हुए थे, उनके साथ क्या क्या नहीं हुआ होगा। क्योंकि जब किसी पति को ये पता चले कि उसकी पत्नी किसी गैर मर्द के साथ अफेयर में रहे या संबंधों में है, तो वो वैसे ही घर में खटपट होती रहती है और काफ़ी दिनों तक इन दोनों के बीच में लड़ाइयाँ भी चलीं और उसके बाद पत्नी ने पति को छोड़ दिया और गैर मर्द के साथ वो चली गई। मिश्रा का तो ये तक कहना है कि जो उनका छोटा बच्चा है वो हमारा नहीं है, किसी दूसरे का। इस प्रकार की मीडिया रिपोर्ट्स हम लोग पढ़ रहे हैं। चर्चा का विषय है, इसलिए विषय कि प्यार में धोखा और एक ऐसे पवित्र रिश्ते में धोखा जिस प्रकार से पैसा इन्वॉल्व होता है उसके कारण ये धोखा दिए जाते हैं, वो हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं। मिश्रा के पास उनके बच्चे जाते हैं, पत्नी जाती है और मिश्रा उनके साथ रहने के लिए, उनके साथ जाने के लिए इनकार कर देता है। उसके बाद मारा पीटी की जाती है और डेढ़ लाख रुपए उनसे छुड़ा लिए जाते हैं और वहाँ से चले जाती है उनकी पत्नी। मिश्रा शिकायती पत्र देते हैं और झांसी जो ग्रामीण अंचल के एस पी हैं उनके पास शिकायती पत्र पहुंचता है। पुलिस प्रार्थना पत्र के आधार पर जांच कर रही है और आगे की विगत कार्रवाई करने की बात की जा रही है। वो पत्नी जो आज से बाईस साल पहले जिस मिश्रा को छोड़ के गई थी, उसके छोड़ने के पीछे का सबसे बड़ा कारण था आर्थिक तंगई। एक ड्राइवर कितना कमाता होगा, और कहीं ना कहीं उस महिला का दूसरे व्यक्ति के प्रति जो भाव थे या उससे प्रेम था, उसलिए उसने अपने पति को कहें लात मार दी और वो दूसरे के साथ चली गई। पत्नी को कब याद आई पति की? जब उसके पास पैसा आ गया। मिश्रा तो भगवान की पूजा कर रहे थे, पुजारी बन गए थे, दिन रात सेवा करते होंगे, अपने जीवन में जो घटा उस गम को झेले हुए बैठे होंगे। मिश्रा जी की तस्वीर हम इसलिए नहीं दिखा सकते हैं कि मिश्रा जी की तस्वीर दिखाएंगे तो वो गलत हो जाएगा, लेकिन उस मिश्रा की तस्वीर जब हमने देखी तो हमें भी लगा कि एक साठ साल जो आज बुजुर्ग हो चुके हैं, उनके साथ उसकी पत्नी ने आज से बीस साल बाईस साल पहले की घटना जो हुई है वो क्या किस क्या किया होगा और कब उन्हें पता चला कि उनकी पत्नी का किसी गैर मर्द के साथ अफेयर है। हो सकता है पता चलने का कई सालों बीत गई होंगी, लड़ाइयाँ चल रही होंगी, और जब पत्नी को लगा कि अब ना तो इनके पास पैसा कभी आना है ना ही हमारा हमारे लिए संभाल पाएंगे, तो वो किसी दूसरे मर्द के साथ रहने लगती है। और ये सब चर्चा इस समय पब्लिक डोमेन में है। आज की स्थिति है कि जब उसके पति के पास अट्ठाईस लाख रुपए आए मुआवजा के, तो पत्नी वापस पहुंची कि आप हमारे साथ रहिए, क्योंकि पैसा मिल गया है। तो अब पैसा क्या क्या नहीं कराता, पैसा पैसा धोखा भी कराता है और पैसा अफेयर भी कराता है और पैसा वापस भी बुलाता है। ये पैसे की कहानी है और एक कहानी लगातार किसी ना किसी की इसी प्रकार से हम आपको सुनाते रहेंगे। एक कहानी है झांसी की, बुंदेलखंड के झांसी के रक्सा थाने की एक गांव की एक कहानी है जिसमें मिश्रा का जिंदगी बर्बाद कर दी एक महिला ने केवल पैसे के चक्कर में। बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। यहाँ यह स्थिति है कि पति की कोई वैल्यू नहीं है, पति के कोई मायने नहीं है, इस महिला के लिए केवल पैसा ही सब कुछ है। क्या कहेंगे इस पूरी कहानी को सुनकर, क्या कहेंगे उस पूरे घटनाक्रम को सुन के जिस प्रकार से मिश्रा जी के जीवन के साथ खिलवाड़ किया गया केवल मात्र पैसे के लिए। और अब क्या जो महिला दूसरे आदमी के साथ रही वो उसके साथ रहेगी या उसे भी धोखा दे के वापस अपने पुराने पति के पास आ जाएगी पैसे के चक्कर में? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। नमस्कार।